आज की वीडियो में हम आपको रमजान के हवाले से एक ऐसा करिश्मा बताने जा रहे हैं जिसको सुनकर यकिनन आप बहुत ज्यादा हैरान रह जाएंगे और सोचेंगे वह रमजान का क्या करिश्मा है आज की वीडियो में हम आपको साथ साल के लड़के का एक ऐसा वाक्या बताने जा रहे हैं जिसको सुनकर आपका इमान ताजा हो जाएगा तो दिल थाम के इस वीडियो को सुनिए और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले क्यूंकि ह हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं प्यारे दोस्तों एक साथ साल का चोटा बच्चा था जो जुमे की नमाजपने मस्जिद में गया जुमे की नमाज के बाद इमाम साहब रमजान और रोजे की फजिलत बयान फर्मा रहे थे ये बच्चा अब ये बच्चा सिर्फ साथ साल का ही है आप इसके अंदर का जज़बा धे रमजान के रोजे की महंबवत देखे और यही हाल रमजान सरीफ में तमाम बच्चों का होता है दोस्तों वो बच्चा ये बयान सुनने के बाद अपने घर जाकर अपनी अमी से कहता है अमी बार बार जिद किये जा रहा था कि मुझे रोजा रखना है अल्ला ताला की इबादत करनी है और जैसी ही रात हुई तो वो फोरण सो गया लेकिन सहरी का जब वक्त हुआ तो वो बच्चा ना उठ सका और बच्चे की माने उसे नहीं उठाया माने सहरी किया नमाज पढ़ी औ क्यूं नहीं उठाया और इसी बात को लेकर वो बहुत ज्यादा रोने लगा और कहने लगा मेरी आरजू थी मेरी तमन्ना थी कि मैं भी रोजा रखूंगा लेकिन मा आपने मुझे नहीं उठाया मुझे क्यूं नहीं उठाया और वो बच्चा हाथ पैर पटक पटक कर रोन लगा उसकी माउस को समझा रही थी कि अभी तु बहुत छोटा है अभी तु इस लायक नहीं है तु भूक बरदास नहीं कर पाएगा लेकिन वो बच्चा अपनी जिद पकड़े रहा और ऐसे ही पूरा दिन गुजर गया फिर जब रात हुई तो बच्चा ये जानता था कि अ रोजा रख लिया आज वो बच्चा बहुत खुश था उसने सोचा आज मैंने रोजा रख लिया है प्यारे दोस्तों जैसे जैसे सुभा सुरज निकलने लगा और मा बेचैन हो गई वो जानती थी मेरा बेटा ये बरदास नहीं कर पाएगा और वो जल्दी जल्दी खाना बनाई और दोपहर के बाद अपने बेटे से कहा कुछ तो खाले मेरे बेटे दोपहर हो गई है तेरी ये हालत मुझसे नहीं देखी जाती तब बच्चे ने कहा मा रोजा तोड़ना भी गुना होगा तब मा बोलती है तेरा गुना में अपने सर लुंगी मेरे बेटे कुछ आबर कहे जा रही थी बेटा तेरा गुना में अपने सर लेती हूं तू रोजा तोड़ दे तू बरदास नहीं कर पा रहा है लेकिन जो बेटा था वो किसी हाल में नहीं माना और वक्त गुजरता रहा जब असर का वक्त आया तो बेटे की हालत बहुत खराब हो गई याने के इसकदर उसकी तबियत खराब हो गई कि उसका गला सूख गया हत्ता ये हुआ कि भूक और प्यास की वज़े से उसकी जान निकल गई ये देखकर उसकी मा बहुत रोई बहुत पस्ताई इतने में मगरीब का वक्त हो गया जैसे ही इफतार का वक्त आया तो उसकी मा ने खोला वो रोजा खोलती जाती और रोती जाती फिर उसने मुसलला बिछा कर मगरीब की नमाज आदा करी और नमाज आदा करने के बाद हात उठाकर वो दूआ करने लगई या अल्ला मेरा बेटा चला गया अब मैं क्या करूँ मेरी तो सारी कमाई लुट गई है अब मैं क्या करूँ मैं कैसे जिऊंगी वो दुआ मांग ही रही थी के इतने में दर्वाजे पर एक फकीर आ गया उसने कहा घर में कोई है क्या मैं रोजेदार हूँ मुझे कुछ खाने को दे दो जब उस औरत ने फकिर की आवाज सुनी तो उसके घर में जो भी खाना पका हुआ था उसने ले जाकर उस फकिर को दे दिया फकिर ने ओरत की हाला देखी और उसे पुछा ये बीबी तुझे क्या हुआ है और ने कहा मेरा एक 7 साल का बेटा था उसने आज रोजा जैसे असर के वक्त उसकी जान निकल गई तो ये सुनकर फकीर घर के अंदर दाखिल हुआ और वहाँ पर पहुँच गया जहाँ पर उस बच्चे की लास रखी हुई थी। आपने माहे रमजानल मुबारक का कितना बड़ा करिश्मा हो गया तो आप इस पर क्या कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में सुभान अल्ला जरूर लिखे और इस वीडियो को सबाब की नियत से जितना हो सके उतना शेयर कर दे हम मिलेंगे आपको अगली वीडियो में तब तक क अल्यी ऐसलाम अला हाफीज